उबलते हुए पानी में इस तरीके से मूंगफली को डाल लोगे तो आपके सारे काम हो जाएंगे आसान। मूंगफली की ये ख़ास टिप आज बहुत ही अमेजिंग होने वाली है। आज जब मैं मार्केट गई हुई थी तो मुझे मूंगफली वाला दिखाई दिया, तो मैंने सोचा कि चलो घर के लिए मूंगफली ले ली जाए। तभी मूंगफली वाले ने मुझे मूंगफली की एक बहुत ही ख़ास सी टिप बताई, जिसे सुनकर तो मैं हैरान ही हो गई। फिर मैंने सोचा कि चलो मूंगफली वाले की बात मान ली जाए और इस टिप को घर पर ही अपना लिया जाए। तो ये टिप मुझे इतनी ज़्यादा ख़ास लगी, जब मैंने इसका एंड रिजल्ट देखा तो मुझसे रहा ही नहीं गया। तो फिर मैंने सोचा कि चलो ये आपके साथ में भी शेयर कर दी जाए। तो यहाँ पर मूंगफली को आपको 10 से 12 मिनट तक उबलते हुए पानी में इसी तरीके से रखना है। और कहते हैं कि भीगी हुई मूंगफली खाने के ढेर सारे फ़ायदे हैं, लेकिन आप टेंशन मत लो, मैं आपको भीगी हुई मूंगफली नहीं खिलाने वाली हूँ। लेकिन अगर आप भीगी हुई और उबली हुई मूंगफली खाओगे तो ये बहुत ही आपके लिए फ़ायदेमंद भी हो सकती है। तो मैंने यहाँ पर ढक्कन लगा दिया है और सोच रही हूँ कि इसे ढक्कन की मदद से ही थोड़ी देर पकने दिया जाए। तो मैंने देखा कि मैंने थोड़ी देर के लिए इसे ऐसे ही रख दिया था और ये बहुत ही अच्छे से जो है वो पकना भी शुरू हो गई। और देखते ही देखते आप देख सकते हैं कि इसका जो कलर है वो थोड़ा चेंज होना भी शुरू हो गया। क्या आपने भी इस तरीके से कभी अपने घर पर मूंगफली को उबाला है? अगर हाँ तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और साथ ही साथ ये ज़रूर कमेंट करना कि आप ये वीडियो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं, ताकि मैं आपका thanks कर सकूं। पिछला thanks जाता है शीला जी को हरिद्वार से और रेखा जी को आसाम से। तो कुछ इस तरीके से ये जो मूंगफली है वो उबल चुकी है और इसी के साथ में मैंने इसको डाल दिया है ठंडे पानी में। ठंडे पानी में इसलिए हम डाल रहे हैं ताकि हम इसको बड़े ही आसानी से छील सकें और ये छीलने में ज़्यादा दिक्कत भी ना दे, क्योंकि गर्म मूंगफली को हम आसानी से नहीं छील पाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं कि मैंने बड़े ही आसानी से इसको छील लिया है और इसका जो छिलका है वो बड़े ही आसानी से अब निकल भी चुका है। ज़्यादा टाइम नहीं लगाएगा, बड़े ही आसानी से इसका जो छिलका है वो निकल जाएगा। और बस इसी तरीके का ये जो मूंगफली का दाना है बस वही हमें चाहिए। एक एक करके हम इसी तरीके से सारे जो मूंगफली है उसको छील लेंगे और इसका जो ऊपर का छिलका है उसको भी हम निकाल लेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा करने से क्या होगा, तो चलिए दोस्तों मैं आपको बता देती हूँ। लेकिन इससे पहले आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर ढेर सारे जो मूंगफली है उनको निकाल लिया है और अब मैं इन सबको डाल दूँगी एक मिक्सी जार में। मिक्सी जार में इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि हमें इसको अच्छे से ग्राइंड करना है। ये देखिए इस तरीके का ये जो पेस्ट है हमें चाहिए था, बस ये हमें मिल गया है। आप चम्मच की मदद से मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके का ये जो पेस्ट है। अब इसको हम एक पैन लेंगे और पैन में डाल देंगे। इसमें हम ना ही घी ऐड कर रहे हैं, ना ही पानी ऐड कर रहे हैं, कुछ भी चीज़ हम इसमें एक्स्ट्रा ऐड नहीं कर रहे हैं। बस इसको हम अच्छे से गरम कर लेंगे और थोड़ी ही देर में हमारी ये जो मूंगफली की जो रेसिपी है वो बनकर तैयार हो जाएगी। लेकिन उससे पहले हमें इसमें थोड़ा सा जो गुड़ है वो ऐड करना है। अगर आप चाहें तो चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर गुड़ ऐड करोगे तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो धीरे धीरे करके आपको गुड़ को जो है इस मूंगफली के पेस्ट में अच्छा सा गर्म कर लेना है। जब मूंगफली वाले ने मुझे ये बात बताई कि आपको इस तरीके से घर पर गुड़ भी डालना है, तो पहले तो मैं हैरान रह गई थी कि भला इस तरीके से भी कोई रेसिपी बनती है या इस तरीके की कोई टिप होती है क्या। तो आ, मुझे समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन उसने जब इतने कॉन्फिडेंस के साथ बोला तो मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, एक बार ट्राई कर ही लिया जाए। लेकिन जब मैंने इसे अपने घर पर बनाकर ट्राई किया तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा और मैं सोच रही हूँ कि इसे तो अब हर बार ही बनाया जाए, वो भी ठंड के मौके पर। ठंड के मौके पर आपको पता ही है कि मूंगफली कितनी ज़्यादा अच्छी लगती है या फिर मूंगफली की कोई भी चीज़ होती है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। देखते ही देखते गुड़ आप देख सकते हैं कि किस तरीके से बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो गया। और इसी के साथ में यहाँ पर मैंने थोड़ा सा जो वाइट कलर का तिल होता है उसको भी अच्छे से डाल दिया। आप चाहें तो वाइट तिल को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर डालोगे थोड़ा सा दाना वो भी डेकोरेट करने के लिए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा और थोड़ा सा एक मुंह में जो है ना क्रिस्पीपन सा आएगा। तो आप इसको चाहें तो अच्छे से डाल सकते हैं, नहीं तो आप थोड़ा सा नारियल का जो बुरादा है वो भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और एक प्लेट भी ले ली है। और आप चाहें तो इसे जो मूंगफली का हलवा या गुड़ का हलवा भी आप इसको बोल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर गुड़ का हलवा या फिर मूंगफली का हलवा नहीं बना रही हूँ, बल्कि मैं यहाँ पर जो मूंगफली है उसकी चक्की बना रही हूँ। और ये चक्की जो है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। जब मैंने इसे खाकर ट्राई करा तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी। तो आप भी देख सकते हैं कि ये कितनी ज़्यादा यमी है। तो घर पर एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, फॉलो करें।